कर चुके हैं और बिल्कुल सामने यहाँ पर स्टूडियो में बैठे हुए हैं जिनका नाम मेहना खान है। मेहना खान जो है ये लोलाब में रहती हैं, लोलाब कुपवाड़ा से यहाँ पर हमारे स्टूडियो में आज आई हैं और ये एक आर्टिस्ट हैं, तो बहुत सारे लोगों की इंस्पिरेशन होंगी। सबसे पहले यहाँ पर मेहना खान जी का मैं बहुत ही ज़्यादा वेलकम करता हूँ। मेहना, बहुत ही ज़्यादा आपका वेलकम करता हूँ मैं। थैंक यू सो मच हमारे शो में यहाँ पर आने के लिए।
Thank you.
अ, मैना, जैसे अ, आप एक इंस्पिरेशन हैं, आप जो है एक आर्टिस्ट हैं, हॉबी आपकी जो है पेंटिंग करते हैं, आप स्केचेस बनाते हैं, कैलीग्राफी करते हैं, बनाते हैं।
Yes, sir.
तो मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये रहेगा कि हमें अपने बारे में कुछ बताएं, like tell us something about yourself and your family members. आपके घर पे कौन कौन है, कहाँ पे रहते हैं आप?
Okay, sir. I'm uh, MEHNA MUSHTAQ, daughter of Mushtaq Ahmad Khan. So I'm from Kupwara, Lolab, uh, village Kuligam. So मेरी फैमिली में uh, भाई बहन है and mama papa. So my father is he is a police officer in crime branch.
Okay, very nice, very nice.
Yes sir.
आपके पापा पुलिस में हैं, मुझे डरा रहे हैं क्या आप? <laughs> बहुत अच्छा लगा कि आपके पापा जो है पुलिस ऑफिसर हैं, क्राइम ब्रांच में है। और ये जो इंस्पिरेशन है, जैसे हम आपकी आर्टिस्ट, एक आर्टिस्ट जो होता है एक उसकी एक अलग लाइफ होती है। लाइक आप एक स्टूडेंट भी हैं, लॉ करते हैं अ, कश्मीर यूनिवर्सिटी से, लेकिन आप एक at the same time you are an artist. बहुत ही अच्छा लगता है। Time management is very important.
Yes sir.
तो मैं यहाँ पर एक और सवाल आपसे पूछना चाहूँगा अपनी ऑडियंस की तरफ से, जो लिसनर्स मेरे आपको सुन रहे हैं, कि जो आपका आर्टिस्ट वर्क है, जो आप काम करते हैं, थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि आप उसके बारे में भी हमारे लिसनर्स को बताएं।
जी, मैं कैलीग्राफी भी करती हूँ और स्केचेस भी ड्रा करती हूँ एंड पोर्ट्रेट्स भी, पेंटिंग्स भी। सो मैंने बहुत सारी कैलीग्राफी भी ये किया है ऑर्डर्स पे एंड पोर्ट्रेट्स भी मैंने बहुत सारे ऑर्डर्स पे किए हैं।
दूसरी तरफ मेहना खान, तो बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग सेशन है यहाँ पर ये जो हमारा लाइव चल रहा है और मेरे लिसनर्स हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे होंगे। तो मेहना, एक और सवाल मेरी तरफ से यहाँ पर यह है कि अपनी स्कूलिंग के बारे में कुछ बताएं।
जी, मेरी स्कूलिंग डिफरेंट स्कूल से हुई है। लाइक पहले प्राइमरी स्कूलिंग मेरी एवरग्रीन पब्लिक मिडिल स्कूल से हुई है, वो लोलाब में ही है, मैदानपुरा में।
जी।
एंड then I went Kuligam में हायर सेकेंडरी हाई स्कूल है, तो वहाँ पे हुई है। एंड देन मैंने आर्मी गुडविल स्कूल में भी स्कूलिंग, वहाँ पे भी मेरी स्कूलिंग हुई है, आर्मी गुडविल स्कूल चंडीगाम।
जी।
एंड वहाँ पे uh, बहुत सारे मौके मुझे मिले थे पार्टिसिपेट मतलब पार्टिसिपेट करने में, लाइक पेंटिंग्स में भी एंड बहुत मतलब डिफरेंट डिफरेंट इनमें।
जी। जैसे अ, स्कूल की तो हमने बात कर ली, लेकिन अगर हम स्कूल में टीचर्स की बात करें, क्योंकि मुझे लगता है teachers के बगैर स्कूल अधूरा है, क्योंकि स्कूल तो school है ही नहीं।
So yes sir yes sir yes sir.
तो Teachers की अगर बात करें तो कितना सपोर्ट आपको अपने टीचर्स की तरफ से मिला है?
सर मैं मतलब दिल से अपने टीचर्स का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, आर्मी स्कूल गुडविल के टीचर्स का।
जी।
सो लाइक मसरूर सर, मसरूर अहमद डार, मैं उनका मतलब मेरे पास वर्ड्स नहीं है कि मैं कैसे उनका मतलब शुक्रिया अदा करूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे स्कूल डेज़ में भी बहुत हेल्प की है एंड आफ्टर स्कूल डेज़ में भी वो मुझे मतलब स्टिल हेल्प कर रहे हैं।
जी।
सो आई मतलब मुझे एक इंटरनल पीस है कि हाँ चलो मतलब अ, मेरे टीचर्स ऐसे हैं। लाइक वहाँ पे प्रिंसिपल मैम थी, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैं अ, स्कूल के मतलब जितने भी टीचर्स हैं उन सब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, स्पेशली मसरूर सर का।
जी। जी, बिल्कुल किसी ने जी। जी, बिल्कुल किसी ने सही कहा है कि a teacher is a guide, friend and a philosopher.
Yes sir.
तो टीचर जो है, टीचर का अगर एक टीचर की यहाँ पर रिस्पॉन्स जो अपने जो भी स्केचेस हैं, आपके जो भी पेंटिंग्स हैं, क्या आप उनको सेल करते हैं, बेचते हैं, यानी कि उनका क्या मार्केट है अभी या लोकल लेवल पर आप क्या करते हैं उसके बारे में आप बताएँ?
अ, हाँ जी, प्लेटफॉर्म मेरा आर्ट बाय मेहना खान से इंस्टाग्राम पे। सो मैं मैंने बहुत सारी पेंटिंग्स बेची भी है, लाइक ऑर्डर्स वहाँ से भी आने लगे।
जी। ओके।
सो ज़्यादातर मैं अब ऑर्डर्स पे ही काम करती हूँ।
ओके, that means आपको ऑर्डर्स आते हैं और ऑर्डर्स आते कहाँ से हैं ये भी बताएँ हमारी ऑडियंस को।
ऑर्डर्स आज मैंने इंडियन मार्ट पे भी अकाउंट खोला था, तो अब बाहर से भी आने लगे हैं ऑर्डर्स।
Wow! Very nice.
सो कश्मीर से बहुत ज़्यादा ऑर्डर्स आते हैं, जो भी देखता है लाइक ज़्यादा स्केच के आते हैं, हमें हमारी पोर्ट्रेट बना के दो, या फिर तो कैलीग्राफी पे ज़्यादा आते हैं।
Very nice. मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप जितने अच्छे से बोल रहे हैं ना मुझे और भी अच्छा लग रहा है और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आने वाले टाइम में एक स्केच आप एटलीस्ट मेरे लिए भी बनाकर मुझे यहाँ पर गिफ्ट करने वाले हैं।
श्योर।
और MEHNA बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके और मेरे जो भी लिसनर्स हैं आपको सुन रहे होंगे उनको भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा। तो आपसे बातें जो है ये जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ पर एक और ब्रेक यानी कि एक और ट्रैक यहाँ पर मैं प्ले कर रहा हूँ। Stay tune to radio Chinar 90.4 हर दिल की धड़कन।
सो मतलब वो वही लड़कियाँ आ गया जिनको पीछे से भी मतलब अच्छे से सपोर्ट मिल रहा है।
जी। बिल्कुल, ये यहाँ पर आपने बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात की और मैं भी आपकी तरफ से ये जो पैगाम है, ये जो मैसेज है मेरे लिसनर्स तक यानी कि स्पेशली पेरेंट्स कम्युनिटी तक पहुँचाना चाहता हूँ कि लड़कियों को भी इक्वल राइट्स देने चाहिए और जहाँ पर लड़के यहाँ पर यानी कि जहाँ पर साजिद खान यहाँ पर स्टूडियो में बैठा है, वहीं पर मेहना खान भी स्टूडियो में बैठी है। That means कि इक्वल राइट्स और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हर कोई डिज़र्व करता है और लड़कियों के भी अपने ड्रीम्स होते हैं, वो भी अपने माँ-बाप का जो है सर ऊँचा करवाना चाहती हैं और प्राउड फील करवाना चाहती है अपने पेरेंट्स को। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अपने खासकर पेरेंट्स कम्युनिटी के लिए कि वो अपनी लड़कियों को भी जो है इक्वल राइट्स ला कर दें। ऐसा होता है ना कभी-कभी कि बच्चों के लिए बचपन में जो है गाड़ी लाई जाती है और लड़की के लिए चकला बेलन लाया जाता है कि बेटा तूने रोटियां ही पकानी है, मतलब आज से ही तू इस चीज़ को इसी चीज़ के साथ खेल कि बेटे के लिए गाड़ी लाई जाती है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अगली बार जब कोई भी पेरेंट्स अपनी बेटी के लिए कोई खिलौना लाए तो एटलीस्ट थोड़ा सा इक्वल लाइक इक्वल राइट्स ऐसा भी ना लगे।
अगर खिलौना नहीं ला सकते देन पेन पेंसिल ही दे दो। आई थॉट कि हर लड़की के लिए वो बेटर है।
वेरी नाइस यार, बहुत ही अच्छी सोच है आपकी कि पेन और पेपर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और ठीक है, बहुत ही अच्छा आपने, बहुत ही अच्छे थॉट्स हैं आपके। हमारे जो भी लिसनर्स अभी आपको सुन रहे होंगे वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस भी हुए होंगे आपसे। लेकिन मैं ना एक और यहाँ पर एक छोटा सा सवाल मेरा ये भी है कि पापा पुलिस ऑफिसर, वो भी क्राइम में, और बेटी एक आर्टिस्ट, बेटी भी वैसे ज़्यादा तो लॉ ही में रही है, तो कैसा लगता है घर का माहौल कैसा है जब आप घर में बैठते होंगे शाम को, कभी डिस्कशन छिड़ जाती है पापा ये वाला सेक्शन आपको पता ही नहीं है?
Yes sir, yes sir, yes sir. जी अ, मतलब अ, देख मतलब चिढ़ तो जाता है बीच बीच में, लेकिन अ, उनको अ, पसंद नहीं है कि मैं लॉ के बाद मतलब कोर्ट ज्वाइन करूँ।
हम्म, ओके।
सो वो चाहते हैं कि मैं इससे आगे जाऊँ।
जी।
लाइक उन्होंने मुझे स्टडीज़ में कभी मतलब रोका नहीं है कि।